आपने बहुत सारे सुपर हीरोज़ की मूवी देखी होंगी और उन मूवीज़ में सुपर हीरो को हमारे सामने ऐसे रिप्रेजेंट किया जाता है कि वो बहुत अच्छे हैं। अब मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि सुपर हीरोज़ हमारे सामने ऐसे रिप्रेजेंट किया जाए कि वो बहुत गलत हैं, बट ये वाली जो सीरीज़ है इसके अंदर ऐसा ही किया गया है। इसमें सुपर हीरोज़ को बहुत ज़्यादा एक तरीके से कहेंगे एक नेगेटिव इमेज दिखाई गई, इतने कमीने दिखाए गए, मतलब साले अपने आप को ही भगवान मानते हैं। नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में बात करने वाला हूँ the boys web series के बारे में, जिसे अमेज़न पर रिलीज़ किया गया था दो हज़ार उन्नीस में, और ये अभी इसका फर्स्ट सीज़न है। इसका second season fourth of September twenty twenty को आने वाला है। टोटल इसके अंदर आठ एपिसोड है और हर एपिसोड एक एक घंटे का है। कहानी पर आते हैं। इस सीरीज़ में एक ऐसे वर्ल्ड दिखाया गया है जिसके अंदर सुपर हीरोज़ हैं और उन सुपर हीरोज़ को एक कंपनी ने हायर कर रखा है। वाउट उस कंपनी का नाम है, वाउट या vote, I don't know pronunciation उसकी क्या है। तो वो एक कंपनी जो है इसको इन सुपर हीरोज़ को हायर करती है। वो इन सुपर हीरोज़ को लोगों की नज़रों में अच्छा बनाती है, चाहे वो कितने ही भी कमीने हों, कितने भी करप्ट हों, लेकिन उनका काम यही होता है कि इनको जो है लोगों की नज़रों में अच्छा बना के रखना है ताकि इनको एक ब्रांड वैल्यू बना सके और उनसे रुपए कमा सके। वैसे सारा का सारा खेल इस सीरीज़ में ये दिखाया गया कि सब रुपयों के पीछे इतने भ्रष्ट हो चुके हैं, उनको कुछ नज़र नहीं आता रुपयों से आगे। और सबसे कमाल की बात है, ये सीरीज जो है वो लिबरल का एक पॉइंट ऑफ व्यू दिखाने की कोशिश करती है। मतलब लिबरल्स इसमें कहेंगे कि अपने आप को बड़े जो बहुत फेमिनिस्ट मानते हैं वो वाले लिबरल, जो इसमें कहा गया कि तुम्हारी नज़रों में फेमिनिज्म क्या है, तो एक लिबरल का जवाब था कि फेमिनिज्म का मतलब ये है कि एक औरत जितना हो सके अपने शरीर का अंग प्रदर्शन करे। और ऐसा ही हाल भारत में भी है। जो भारत के जो फेमिनिस्ट हैं वो भी ऐसा ही सोचते हैं। फोर मोर शॉट्स जो है वो एक वेब सीरीज जिसके दो सीजन आ चुके हैं अमेजॉन प्राइम पर ही, तो आप वो देख सकते हैं। वैसे मैं देखने की कोई नसीहत नहीं दूंगा, वो तो इतने वाहियात हैं, देख कर ही उल्टी आ जाएगी उनको। Back to the story. In super heroes में ये बहुत सारे सुपर हीरोज हैं इस कंपनी में, बट इनकी एक मेन टीम है, सात जो सुपर हीरोज हैं जिनके पास बहुत ज़्यादा पावर है, उनकी एक टीम है जिसमें सात मेंबर है। और इन टीम का इस टीम का हेड है होमलैंडर, जिसके पास सुपरमैन जैसी पावर है। और इस टीम में एक ए ट्रेन नाम से एक सुपर हीरो है जिसके पास फ्लैश जैसी स्पीड है, मतलब बिजली जैसी रफ्तार है उसके पास। अब एक आम इंसान भी इसमें दिखाया गया है जिसका नाम है ह्यूई, और वो ये सोचता है कि इस पूरे वर्ल्ड को बचाने के लिए, इस पूरी दुनिया को बचाने के लिए सुपर हीरोज़ हैं, तो उसे कोई टेंशन लेने की बात नहीं। वो अपनी लाइफ में मस्त है, वो ईमानदारी की जॉब वहाँ पे कर रहे हैं। तो उसकी एक गर्लफ्रेंड है रोबिन। अब रोबिन जो है वो ह्यूई से मिलने आती है उसकी शॉप में, और वो शॉप से बाहर आते हैं और बाहर आके वो कर रहे होते हैं जो भी करना होता है। तो उसके बाद एक ए ट्रेन आता है फुल स्पीड में और ये टकराता है रोबिन से, और रोबिन से टकराने के बाद रोबिन के चिथड़े उड़ जाते हैं और पूरी की पूरी दुनिया उजड़ जाती है ह्यूई की। अब यहाँ से कहानी शुरू होती है। एक टीम है सुपर हीरोज़ की साथ, जिसके अंदर सुपर हीरोज़ हैं, ये सारे के सारे करप्ट हैं, कमीने हैं, बेकार हैं, बहुत ज़्यादा घमंडी हैं, अपने आप को भगवान समझने वाले। लेकिन इसमें एक एक ऐसा सुपर हीरो भी है जिसका नाम है एनी स्टारलाइट। मतलब एनी उसका रियल नेम है और स्टारलाइट उसको सुपर हीरो का नाम दिया गया है। सुपर हीरो तो नहीं कहूँगा, सुपर हीरोइन कहूँगा, क्योंकि फेमिनिज्म क्या पता वो नाराज़ हो जाए, यार उसको हीरो कैसे कह दिया। ओके, सुपर हीरोइन ही। जो स्टारलाइट जो है वो अभी अभी टीम में शामिल हुई है, इन सात के मेंबर में अभी अभी शामिल हुई है, यानी सातवीं वही होती है। तो उसको जो है अंदर की गंदगी नहीं पता, वो ईमानदारी से लोगों की सेवा करना चाहती है, अपनी पावर का अच्छे से यूज़ करना चाहती है ताकि लोगों को वो बचा सके। एनी की जब एंट्री होती है टीम में तो उसका फर्स्ट एक्सपीरियंस ही इतना घटिया निकलता है। एक डीप नाम से एक सुपर हीरो जो उसके सामने पैंट खोलकर नंगा खड़ा हो जाता है, और एक इनविजिबल पावर वाला, उसका नाम मुझे याद नहीं आ रहा, तो वो जो है वो बाथरूम में, लड़कियों के बाथरूम में, मतलब उसको कोई देख नहीं सकता, तो वहाँ पर जाके वो छिछोरे काम कर रहा है। और एक और सुपर हीरोइन जो है वो भी जो उस टीम के जो सात सुपर हीरो हैं, इनका जो टीम लीडर जो है होमलैंडर, तो उसके कामों से वो इतनी परेशान हो चुके हैं क्योंकि होमलैंडर अपनी बेवकूफ़ी से लोगों को मरने दे रहा है जहां उसे लोगों को बचाना चाहिए था। उसको आ, बस अपने अपने आप को मतलब है, उसे कोई मतलब नहीं है कि भाई कौन मर रहा है कौन जी रहा है। बस वो अपने फ़ायदे के लिए अगर उसके सामने कोई उसका फ़ायदा नज़र आ रहा है तो उसको वो बचाएगा नहीं, उसका फ़ायदा तो उसे वो मरने देगा। तो यूं ही जो है एक ऐसी टीम से मिलता है जो इन सुपर हीरोज से नफरत करते हैं, और इस टीम को लीड करता है विलियम बचर। अब विलियम जो है उसकी वाइफ का रेप जो है होमलैंडर कर देता है। अब उसकी वाइफ जो है वो जिंदा है या नहीं है ये जानने के लिए विलियम जो है वो पूरी सीरीज़ में मतलब आपको ऐसे तड़पता हुआ नजर आता है कि वो जानना चाहता है उसकी वाइफ जिंदा है या मर गई, और ये एंडिंग में ही पता चलता है। और मैं ये नहीं बताने वाला कि भी जिंदा है या नहीं है, वो तो आपको ये सीरीज़ देखनी ही पड़ेगी। और विलियम बचर की जो ये टीम है इसी का नाम है the boys. अब इसकी बात करें, इसमें जो सीरीज़ में वी एफ एक्स यूज़ किए गए हैं वो कमाल के, एक अच्छी खासी हॉलीवुड जो मूवी होती है जिसमें अच्छा खासा पैसा लगाया गया है, कह सकते हैं कि उसको भी ये पीछे छोड़ दे, इतने ज़बरदस्त इसके वी एफ एक्स हैं। अब इन दोनों की लड़ाई में जो सीक्रेट हैं वो अब बाहर निकलते हैं कि भाई ये जो सुपर हीरोज़ जो हैं वो उनको जो जो वो पैदा हुए थे उनके साथ वो पावर नहीं मिली थी, उनके मतलब कि नेचुरली वो पावर नहीं थी। जब वो पैदा हुए थे तो उनको एक ड्रग कंपाउंड we नाम से एक ड्रग दिया गया था ताकि इनको पावर मिल सके, और ये बात पूरी दुनिया से छुपा के रखी गई थी। अब और ज़्यादा स्थिति ख़राब करने के लिए होमलैंडर जो ये कंपाउंड we है वो जिहादियों को दे देता है ताकि सुपर टेररिस्ट जो है वो पैदा हो सकें और एक वर्ल्ड को लगे कि सुपर हीरोज़ की ज़रूरत है क्योंकि इन सुपर टेररिस्ट से लड़ने के लिए। और यही सब चीज़ें जो हैं ये the boys, ये जो विलियम बचर हो गया, यूई हो गया, फ्रेंसी हो गया, और एक जापानीज, शायद जापानीज़ वो लड़की थी, और एक मदर्स <laughs> मदर्स मिल्क जो हो गया, ये सारे मिलके इनकी जो जो ये सीक्रेट है वो दुनिया के सामने लाना चाहते हैं ताकि लोगों को सच्चाई बता सके कि असलियत में इन सुपर हीरोज़ की असलियत क्या है, ये लोगों को कैसे धोखा दे रहे हैं, वह सिर्फ और सिर्फ इनका मकसद पैसे कमाने का है। और साथ ही साथ इसमें दिखाया गया है कि कैसे लोग जो हैं वो धर्म को अपना हथियार बनाकर एक दूसरे धर्म के खिलाफ यूज़ करते हैं, उनको प्रमो उनको उत्साहित करते हैं कि तुम जाओ अपने पड़ोसी को, अगर वो दूसरे रिलीजन का है, दूसरे धर्म का है, तो उसे जाकर उत्साहित करो कि वो अपना धर्म कन्वर्ट करें। इसमें ऐसा भी दिखाया गया है। और इस सीरीज़ के लास्ट में एक सीक्रेट जो है वो ओपन होता है, और मैं नहीं बताने वाला वो सीक्रेट क्या है क्योंकि वो मैंने भी आ, सोचा नहीं था कि ऐसा हो सकता है, बट जब वो ओपन होता है यार कसम से ज़बरदस्त ट्विस्ट था वो, क्योंकि जब इसका लास्ट का जो ये ट्विस्ट है या लास्ट का जो आ, इसका ओपन होना सीक्रेट का, यही सेकंड सीज़न की शुरुआत बनती है। और मैं नहीं बताने वाला कि वो क्या है क्योंकि मैं नहीं चाहता कि आप लोगों का इंटरेस्ट ख़राब हो। आप लोगों को अगर जानना है वो क्या है तो बेशक आप लोगों को ये सीरीज़ देखनी पड़ेगी। इस सीरीज़ में बहुत ज़्यादा वॉयलेंस है, बहुत ज़्यादा वॉयलेंस के साथ साथ जो वॉयलेंस है वो बहुत ख़तरनाक लेवल का भी है। और इस सीरीज़ को देखने के बाद कहीं ना कहीं आपको लगेगा यार सुपर हीरोज़ की एक नेगेटिव इमेज आपके दिल में बनती हुई नजर आएगी। हाँ, काफ़ी जगह कॉमेडी का सीन भी है इसके अंदर, आप हंसाने के लिए <laughs> कसम से ऐसे ऐसे सीन थे जिनको मैं मतलब मैंने वो बार बार देखे वो सीन में यार, ये वाला देखने में इंजॉय आ रहा था मेरे को। वहाँ पर जो यार जहाँ लौंडे होते हैं वहाँ हंसी मजाक तो होता ही होता है। और अब इसका फर्स्ट सीज़न ख़त्म होने के बाद मुझे बेसब्री से इंतजार है इसके सेकंड सीज़न का। I hope so कि वो फोर्थ सितंबर को अपनी एग्जैक्ट डेट पर रिलीज़ हो जाए। पता नहीं क्या हो सकता है, कुछ भी हो सकता है, तब भी मुझे उम्मीद यही कर रहा हूँ कि यार वो fourth of September twenty twenty को ही रिलीज़ हो ताकि मैं इसका सेकंड सीज़न देख सकूँ। और काफ़ी अच्छी स्टोरी है, एक नया आपको कॉन्सेप्ट देखने को मिलेगा जहाँ पर सुपर पावर्स जिनके पास होती है वो कैसे दुनिया को कंट्रोल करते हैं। लिबरल, जो मुझे एक तरीके से ऐसे फीलिंग आई यार ये लिबरल वालों का काम ऐसा, तो जाकर ज़रूर देखो यार इस सीरीज़ को, इंजॉय बहुत ज़्यादा करोगे। और काफ़ी जगह तो यार सीन बड़े भयानक भयानक से थे, ये सोच भी नहीं सकते कि यार एक आम इंसान सुपर हीरोज़ के खिलाफ लड़ रहे हैं और अगर कुछ एक भनक भी उनको लग गई तो वो उनको वहीं मार देंगे। ये वाला जो उसके साथ मेरी कनेक्टिविटी बनी इस सीरीज़ के साथ वो ज़बरदस्त मुझे लगी। और काफ़ी सारा पैसा खर्च किया गया है यार इस सीरीज़ पे, वो देख कर ही पता चलता है। बेशक आप इसका ट्रेलर देखोगे तभी पता चल जाएगा। बाकी मेरी तरफ से इस सीरीज़ को मैं देना चाहूँगा eight point five out of ten star. अगर आप लोगों ने सीरीज़ देख रखी है तो प्लीज़ कमेंट करके मुझे बताना कि आप लोगों को कैसी लगी। और अगर नहीं देखी तो यार वेट किस चीज़ का कर रहे हो, एक अच्छी खासी एक नया कॉन्सेप्ट, एक नई स्टोरी, एक अच्छी परफॉर्मेंस के साथ कोई सीरीज़ देखना चाहते हो तो जाकर the boys देखो, और बहुत जल्दी इसका सेकेंड सीजन भी आ जाएगा। बस आज के लिए इतना ही था इस वीडियो में। Thanks for watching this video. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।